नमस्कार में हूं मेक शर्मो और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरे देख रहे हैं हर्याणा के करनाल से और इस वक्त हम मौजूद है बस्ताडा टोल प्लाजा पर जहां पर देखिए करनाल के स्पी गंगराम पुनिया खुद मोके पर पहुंचे और किसानों को किस तरीके स किसानों को पकड़ा जा रहे हैं किस तरीके से और आज गिराफतारियां होने की भी पूरी पूरी संभावना हैं मैं आपको बताना चाहूंगी कि पहले किसानों ने कहा था कि हम करनाल के देराकार सेवा में कठा होंगे और काले जंडे लेकर इस बैठक का विरोद करेंगे मुखे मंद्री मनोह लाल खटर का विरोद करेंगे पूरे बीज़ेपी पार्टी के तमाम जितने भी मंद्री सांसद आएंगे उनसब का विरोद करेंगे लेकिन फिलहाल मैं आपको बताना चाऊंगी कि बेरा कार सेवा में किसान नहीं पहांचते हैं किसान इकठा होते हैं बस्तारा तोल प्लाजा में और यहां पर आप देखिए हर्याना रोडवेस की तमाम बसें यहां पर खड़ी होंगी गिरफतारियों के लिए भी गिरफतारियों के लिए भी पुलिस की गाड़ियां यहा पर पहुंच चुकिए यह आप लाइट तस्वीरे बस ताड़ा टोल प्लाजा से देख पारे करनाल के एसपी हों गंगराम पुनिया करनाल के डिप्टे कमिशनर भी खुद यहाँ पर मोके पर पहुंचे हुए और यह देखिए SDM करनाल बड़े बड़े जो करनाल के अधिकारी हैं तमाम सचों हैं देखिए अलग-अलग करनाल जिलों से भी पुलिस टीम को बुलाया गया था अलग-अलग जिलों के डिएसपी को तैनाद किया गया था और यह देखिए यह देखिए हलमेट डालकर जो करनाल के डिप्टी कमिशनर है निशान कुमार यादा वो खुद पुलिस के बीचों बीच यहाँ पर खड़े हुए यह लाइफ तस्वीर इस लगता आप अजया सक्ति डालकर थाकर दो कमिशनर है फिर यह से डिसपर्स कर जाए यह तो बल का प्रियों किया जाएगा इटो परियों फिर से किया जाएगा आपसे चिताही यह थे देखिए करनाल के SDM है आयूर सिना और उनके साथ करनाल के जो SP है SP है गंगरामपुनिया वो मोके पर पहुंचे हुए है पुलिस बल ही पुलिस बल आपको बस साड़ा टोल प्लाजा पर आज देखने को मिलेगी लेकिन फिलहाल मैं आपको बताना चाहूंगी कि करनाल के SP गंगरामपुनिया मोके पर पहुंचे हुए है और बस साड़ा टोल प्लाजा पर इस वक्त तनाव की स्थिती बनी हुए है तनाव की स्थिती स्थिती से बनी है क्योंकि किसान और पुलिस आमने सामने है किसान और पुलिस आमने सामने है हाला कि पूरी की पूरी घेरा बंदी कर दी गई है किसानों को अंदर बंद कर दिया गया है किसानों को नजर बंद कर दिया गया है आप देखिए सेक्टर बत्तिति थाना से सेट्चों हैं और अलग-अलग करनाल के सेट्चों आज यहां पर पहुंचे हुएं और पूरी तरीके से बस्ताडा टोल प्लाजा को पुलिस चामनी में तब्दील कर दिया गया है वहीं मैं आपको बताना चाहूंगी कि यह जानकारी मिल रही है बड़ी जानकारी कि करनाल से जो किसान नेता है जगदीब सिंग ऑलक उनकी भी यहां से गिरफतारी हुई है उनके साथ साथ इंदरी से जो किसान है मंचीत उनकी गिरफतारी हुई है और भी कई किसान ऐसे हैं इनकी गिरफतारियां हुई है, हलाकि इस बारे में जादा जानकारी नहीं है, लेकिन यहाँ पर काफी तनाव पूरन स्थिती है, काफी तनाव की स्थिती देखी जा सकती है, क्योंकि किसान और पुलिस आमने सामने हैं, गिरफतारियां हो चुकी हैं, और बताया जा रहा है कि लाठी चाइरज भी हुए है लाठी चार्ज यहां पर हुआ है और किसानों को काफी चोट भी आई है गिरफ़ारिया विद्ध कব पुलिस चान्टी में पूरा मसारा टोल प्लाजा तब दील हो चुका है एक बार किसानों से बात करेंगे क्या कुछ तीती यहाँ पर रही क्या नाम आपका गगंदी दिए यह देखो जी लाटी चार्ज हुआ है जी गिराफ्तारिशा है लेफ्तारी किसी की गिराफ्तारी संद उनकर चोट लगी है जी हॉस्पिटल गए है हां जी हमारे तो एक बार उस तरफ भी लाठी चार्ज हुआ है लाठी चार्ज हुआ है एक बार आगे कि भी आपको तस्वीरे दिखाते हैं क्योंकि स्थीती पहले से ही अनुमान लगाया जा रखा कि तनापूरन होगी और वहीं में आपको बड़ी जानकारी देना चाहूंगी कि दूसरी सामने किसान है और अब पुलिस उनकी तरफ आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है पहले यहां पर लाठी चार्ज हुआ है जो किसान नेता है जगदीब सिंग अलक जगदीब सिंग अलक उनकी तरफ उनको चोट भी आई है उनको हॉस्पिटल लेकर जाये जा रहा है यह बड़ी जानकारी इस वक्ती सामने आ रही है यह देखिए गाडियों के शीशे तक तोड़े गए है लाठी चार्ज हुआ है लाठी चार्ज यह करनाल के बसाड़ा टोल प्लाजा की आप यह लाई तस् किसानों का यह कहना था कि हम विरोध करेंगे हम काले जंडे दिखाएंगे लेकिन किसानों को करनाल में एंट्री ही नहीं मिली करनाल में उनको घुसने ही नहीं दिया गया बलकि मैं आपको बताना चाहूंगी कि पहले पहले किसानों की जो रणनी थी थी वो यह थी कि हम करन रिखनाल की तरफ रवाना होंगे और वहांपर कूच करेंगे लेकिन फिल्हाल जो बड़ी जानकारी आ रही है वह यह है कि किसानों को यही पर नजर बंद कर दिया गया किसानों को आगे जाने ही नहीं दिया गया आप सबी लोग उसे अपीली सुड़े को देखें और इसे श गाडिया चलती हुई फिरसे नजर आ रही है पीछे काफी घंटों से लोग भी इंतजार कर रहे थे बसे वाले इंतजार क रहे थे लोग काफी दर से इंतजार कर रहे थे कि कब नेशनल हाईवे खुलेगा कब हम आगे जाएंगे वो देखिए पुलिस आपको दिखाई दे रही होगी और सबसे बड़ी बात यहाँ पर लाठी चार्ज होता है जिसके बाद यहाँ पर किसान अब नहीं है एक किसान हमने आपको और भी दिखाया कि किस तरीके से वो आगे बढ़ रहा था लेकिन उसको भी गिरफतार कर लिया जाता है और बड़ी यह जो जानकारी है यह भी निकल कर सामने आ रही है कि कुछ किसानों को गिरफतार भी किया गया हलाकि इसके बारे में ज्यादा जानकारी विस्तार पूरवग बाद में निकल कर सामने आएगी कि कितने किसानों की आज गिरफतारियां हुई है लाठी चार्ज में कि ज़ंडे लेकर करनाल के डेरा कार सेवा में एक अठा होंगे उनके उपर भी लाठी चार्ज हुआ है उनको भी गंभीर चोटे आई है उनको भी हस्पताल लेकर जाया गया है ये अपने आप में एक बड़ी अपडेट इस वक्त आइबन 24 आपको जरूर दे रहे हाला कि फिलह पहले हम आपको करनाल की तस्वीरे दिखा रहे थे तो लाठी चार्ज की तस्वीरे हम आपको नहीं दिखा पाए लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आज यहां पर क्या कुछ हुआ वो भी आप तक जरूर पहुंचा पाए आप सभी लोगों से अपील इस वीडियो को देखे और से शेयर जरूर करें यह तनापूरन सिती आप करनाल के बस्तारा टोल प्लाजा से देख रहे थे जहां पर पुले से पुलिस आपको चारो तरफ देखने को मिली थी धन्यवाद अब यहां तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिएग सबसे पहले पहुँचे आप तक